हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की लाइव क्लास में बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, ठीक है। अगर आप भी बीएससी एमएससी के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो को आपको अंत तक देखना है। चाहे आप कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं और आपके सिलेबस में अल्टरनेट नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon है तो ये वीडियो को आपको अंत तक देखना है, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल से एग्जाम्पल सहित आपको बताने वाले हैं, सब कुछ क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। और हमारे इस चैनल पर एमएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर chemistry के डेली वीडियो अपलोड हो रहे हैं, इसलिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए। एमएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं तो सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड, फोर्थ सभी सेमेस्टर के यहाँ पर जो है notes आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। और हमारे चैनल के द्वारा आपको बता दें हिंदी इंग्लिश मिक्स notes तैयार कर लिए गए हैं chemistry के, msc chemistry के हिंदी इंग्लिश notes तैयार कर लिए गए हैं। जिसको लेना है तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिख ही रहा है स्क्रीन पर, इस पर जो है कांटेक्ट करके आप ले सकते हैं बहुत ही कम कीमत पर। अच्छी बात यह है कि दो साल के पेपर फ्री में दिए जाएँगे सभी सभी पेपरों के साथ में, और सभी पेपरों के साथ में आईएमपी क्वेश्चन भी फ्री में दिए जाएँगे, ठीक है। आई आईएमपी क्वेश्चन पेपर तो जिसको भी लेना है भाई, ये कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जल्दी से कांटेक्ट कीजिए, बहुत ही कम कीमत पर notes आपको मिल जाएँगे, ठीक है। और मैंने काफ़ी सारी वीडियो अपलोड करके रखा है एमएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर के, डिस्क्रिप्शन में जाइए लिंक मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर अल्टरनेट नॉन अल्टरनेट का यहाँ पर जो है हम हिंदी में समझाया हुआ है, उसी प्रकार जो है एरोमेटिक conjugation, Huckel Rule सभी के वीडियो आपको मिल जाएँगे, Resonance वगैरह। तो आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, आपका यहाँ पर फ़ायदा होगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, डेली वीडियो आ रही है। और पेन कॉपी निकाल लीजिए, ठीक है। पेन कॉपी लेकर आपको बैठना है, साथों साथ आपको लिखते भी जाना है notes अगर आप बनाते हैं, ठीक है, यूट्यूब से तो बनाते जाइए। अल्टरनेट नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon, अक्सर इससे जो है प्रश्न आपके पेपर में आ जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अल्टरनेट Hydrocarbon के बारे में हम बात करेंगे। ऐसे मॉलिक्यूल जो लीनियर, लीनियर कंजुगेटेड और साइक्लिक कंजुगेटेड हो, जिसमें रिंग इवन नंबर के इवन नंबर के कार्बन से बने होते हैं, अल्टरनेट Hydrocarbon कहलाते हैं, ठीक है। एक बार फिर से, ऐसे मॉलिक्यूल जो लीनियर, ठीक है, मतलब एक लाइन में होते हैं, और कंजुगेटेड और साइक्लिक कंजुगेटेड हो, जिसमें रिंग इवन नंबर के कार्बन से बने होते हैं, अल्टरनेट Hydrocarbon कहलाते हैं, ठीक है। ये तो हुई डेफिनेशन, ठीक है। चलिए आगे डिटेल से बात करेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप छोड़कर चल जाएँगे, वीडियो, वीडियो थोड़ी सी यहाँ पर बड़ी हो जाएगी, ठीक है, लेकिन आपको क्लियरली समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। अल्टरनेट सिस्टम में एटम को दो क्लास में डिवाइड किया, किया है। इसमें क्लास के एटम दूसरे क्लास के एटम के साथ बॉन्डेड होते हैं, ठीक है। Hydrocarbon अल्टरनेट है या नॉन अल्टरनेट है, इसका पता करने के लिए स्टार से चिन्हित करेंगे। आगे हम देखेंगे Hydrocarbon का हम पता करेंगे, ठीक है, अल्टरनेट है या नॉन अल्टरनेट है, इसका पता करने के लिए हम स्टार चिन्ह का प्रयोग करेंगे, आगे आपको समझ में आएगा। जैसे फर्स्ट पोजीशन में स्टार का चिन्ह लगाएँगे, फिर दूसरे पोजीशन को खाली रखेंगे जब तक कि कार्बन खत्म नहीं हो जाता, इस प्रकार से जो है हम चिन्हित करते रहेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं एग्जाम्पल, यहाँ पर आप देख रहे हैं एग्जाम्पल मैंने दिया है। यहाँ पर कोई मॉलिक्यूल है या जो भी है, ठीक है, आगे एग्जाम्पल लेंगे हम, ठीक है। यहाँ पर एक ऐसे सिंपल सा एग्जाम्पल लिया है। यहाँ पर जो कोई भी कार्बन एटम है, ठीक है, यहाँ पर स्टार से चिन्हित किया है, फिर यहाँ पर अनस्टार कर दिया है, फिर एक को स्टार किया, फिर एक को अनस्टार किया, फिर एक को स्टार किया, फिर एक अनस्टार है, ठीक है। इस प्रकार हम चिन्हित करेंगे तो यहाँ पर जो है इवन नंबर होते हैं, स्टार अनस्टार की संख्या। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक दो तीन, ठीक है, स्टार की संख्या तीन है। वहीं अब अनस्टार की संख्या गिने तो यहाँ पर एक होगा ये, ये होगा दो, ये होगा तीन। मतलब ये बात करें अल्टरनेट Hydrocarbon में तो यहाँ पर जो है स्टार और, और अनस्टार की संख्या इवन होती है, ठीक है, इवन होती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो अल्टरनेट Hydrocarbon की बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं, टाइप टू टाइप के होते हैं। पहला आ जाता है इवन। इस प्रकार के Hydrocarbon में Hydrocarbon या कार्बन एटम इवन, ठीक है, इवन नंबर के होना चाहिए। इसका मतलब जो है star unstar carbon equal होना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं भाई एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, ये एक प्रकार का यहाँ पर जो है हमने लिया है, ठीक है, कार्बन एटम, सॉरी क्या लिया है हमने, यहाँ पर एक Hydrocarbon लिया है या कार्बन एटम लिया है, ठीक है। इसमें आप देख रहे हैं स्टार अनस्टार, ठीक है, स्टार अनस्टार कार्बन की संख्या यहाँ पर समान है, एक स्टार, सॉरी ये एक स्टार हुआ, ये दो स्टार, ठीक है। जो स्टार हैं उनकी संख्या दो है। अब इन अनस्टार को यहाँ पर गिनते हैं तो ये एक अनस्टार है और यहाँ पर एक अनस्टार, इस प्रकार ये दो हैं, ठीक है। तो स्टार और अन अनस्टार की संख्या यहाँ पर समान है, आप देख रहे हैं ये दो हो गए, यहाँ पर ये अनस्टार की संख्या दो, तो यहाँ पर जो है स्टार अनस्टार कार्बन एटम की संख्या इक्वल बराबर होती है, तो ठीक है। यदि यहाँ पर जो है यहाँ पर एक स्टार है, ठीक है, या मान लो ये एग्जाम्पल है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर सिंगल बॉन्ड सी एच जुड़ा रहता, ठीक है, और यहाँ पर एक स्टार होता, तो फिर क्या होता, यहाँ पर स्टारों की संख्या एक दो यहाँ तीन हो जाती, लेकिन अनस्टार की संख्या यहाँ पर ये एक होगा और ये दो, तो ये यहाँ पर फिर ये नहीं होता, इवन अल्टरनेट Hydrocarbon नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर इन स्टार अनस्टार की संख्या सेम नहीं होती अगर, अगर यहाँ पर हम ये जो सी एच जोड़ दें तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो है ये इवन नंबर है, ठीक है, क्योंकि स्टार अनस्टार की संख्या सेम है। उसी प्रकार यहाँ दूसरा बढ़िया सा एग्जाम्पल बेंजीन का हो जाता है अपना, ठीक है, चूँकि एग्जाम में लिखेंगे काफ़ी सरल जाएगा। यहाँ पर स्टार की संख्या देखें तो एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार, ठीक है। अब वही अनस्टार कार्बन की संख्या देखें तो यहाँ एक, ये हो गए दो, ये हो गए तीन, ठीक है। तो स्टार अनस्टार की संख्या यहाँ पर इक्वल है, बराबर है, आप देख ही रहे हैं, ठीक है। कार्बन में देख ही रहे हैं, यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब आपको कार्बन है, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब कार्बन है, इतना तो आप जानते ही होंगे, ठीक है। तो स्टार अनस्टार की संख्या समान होनी चाहिए, तो ये समान है। देख लेते हैं पॉइंट में दिया हुआ है, इवन अल्टरनेट Hydrocarbon में एलिफेटिक और एरोमेटिक मॉलिक्यूल हो दो प्रकार के Moleculer Orbital शो करता है, ठीक है। और फर्स्ट बॉन्डेड बॉन्डिंग और सेकंड एंटी बॉन्डिंग ये दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं, ठीक है। बॉन्डिंग Moleculer Orbital और जो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूल है ये दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। बंदी आबंदी, ये बॉन्डेड Moleculer Orbital, ठीक है, आबंदी, ये एंटी बॉन्डिंग Moleculer Orbital मतलब जो है बंदी, बंदी आणविक कक्षक और आबंधित आणविक कक्षक इसे कहते हैं। ये दोनों की संख्या यहाँ पर जो है बराबर इक्वल होती है, आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। अब दूसरा यहाँ पर जो आ जाता है अल्टरनेट का दूसरा प्रकार ऑड, इसमें कार्बन एटम ऑड नंबर के होंगे, जैसे कि एक तीन पाँच E T C. Odd alternate hydrocarbon generally free radical carbocation भी हो सकते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे। एग्जाम्पल मतलब यहाँ पर आप देख रहे हैं एक स्टार, ये दो स्टार, लेकिन अनस्टार की संख्या यहाँ पर कितनी है, एक है। मतलब जो है स्टार अनस्टार की संख्या यहाँ पर सेम नहीं होती। स्टार यहाँ पर दो है तो यहाँ अनस्टार की संख्या एक है, ठीक है। या तो यहाँ पर इस प्रकार का भी एग्जाम्पल होगा कि यहाँ पर स्टार वाला कोई एक होगा और अनस्टार वाला दो होगा, ठीक है। तो इस प्रकार ये कह सकते हैं स्टार अनस्टार की संख्या ऑड नंबर पर अलग-अलग होती है, मतलब ऑड होती है, जैसे एक तीन पाँच ई टी सी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, इवन और ऑड अल्टरनेट Hydrocarbon. और यहाँ पर एक और पॉइंट दिया है, ऑड अल्टरनेट में स्टार और अनस्टार कंजुगेटेड एटम एक दूसरे के इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है। इवन में क्या होता था, इवन में एक दूसरे के इक्वल होते थे, स्टार और अनस्टार की संख्या यहाँ पर जो है बराबर आपकी होती थी, लेकिन ऑड में नहीं होती, ठीक है। स्टार की संख्या दो है तो अनस्टार की एक होगी, और स्टार की यदि एक है तो अनस्टार की यहाँ पर दो या शून्य होगी, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon क्या होते हैं भाई। तो नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon में जितने भी कार्बन एटम होते हैं वे ऑड भी या इवन भी हो सकते हैं, ठीक है। मतलब जो है नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon में जो कार्बन एटम होते हैं ना वो ऑड भी हो सकते हैं और इवन भी हो सकते हैं। मतलब जो है कार्बन एटम की संख्या यहाँ पर इक्वल भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है, ठीक है। ऑड या इवन कुछ भी हो सकती है, ठीक है। और अभी तक की जिसने भी लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हम ऐसी वीडियो अपलोड करते हैं। डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारी वीडियो हमारी अपलोड है, प्लीज़ आप कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट नहीं, आप देख सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर की ही। तो चलिए भाई, अब आगे दूसरा पॉइंट आपका दिया हुआ है, नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon में साइक्लिक कंपाउंड की बात करें तो cyclic odd number of carbon से बनी होती है, ठीक है। ऑड नंबर मतलब असम संख्या के कार्बनों से बनी होती है, ठीक है। देख लेते हैं एग्जाम्पल, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर एग्जाम्पल है, यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टार स्टार स्टार, ठीक है, मतलब जो है स्टार की संख्या तीन है यहाँ पर, लेकिन अनस्टार के यहाँ पर आप देख रहे हैं एक और ये दो, दो है, तो ये मतलब एक दूसरे के इक्वल होते नहीं हैं। आप देख लीजिए खुद ही चित्र आप देखकर इतना तो आप समझ ही गए होंगे, ठीक है, शुरू में आपने समझ ही लिया है तो नॉन अल्टरनेट Hydrocarbon ऑटोमेटिक आपको एक बार में समझ में आ ही गया होगा। और जिसको नहीं आया तो आप दोबारा से वीडियो देख सकते हैं। और notes लेना है आपको तो nine seven seven zero two three four nine nine eight पर आप जो है कांटेक्ट कर लीजिएगा। hindi English mix notes आपको मिल जाएगी, बहुत ही बढ़िया notes मिलेगी, ठीक है। साथ में दो, दो साल के पेपर फ्री में दिए जाएंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर आपको फ्री में दिया जाएगा। तो कांटेक्ट आप कर लीजिएगा nine seven seven zero two three four nine nine eight पे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा और एमएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर कई सारे वीडियो अपलोड है, ठीक है, जाकर देख लीजिए। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कोई नई टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।